तो ओरिजिनल की efficiency कितनी परसेंट बढ़ जाए। देखो इसमें क्या कह रहा है कि इस वाले क्वेश्चन को ट्राई करो कि एक इंजन है Carnot engine, ये हम लोगों का the best Carnot engine होता है। ये जो टेम्परेचर होता है, ये टेम्परेचर T1 source और ये T2 sink, इसका टेम्परेचर हायर होता है और इसमें हीट Q2 और इसमें हीट Q1, और यहाँ से कुछ हीट आई और कुछ सिंक को चली गई और कुछ वर्क डन हो गया, ये हम लोग को पता है। अब कहता है कि T1 आपके पास 300 केल्विन, T2 दिया हुआ है 300 केल्विन है, तो efficiency 40% है, ईटा 40% है और 40% efficiency 1 minus T2 upon T1 हम रटे हुए हैं, फार्मूला याद है बहुत पहले से। How much temperature of source increase, source का टेम्परेचर बढ़ाएं कितना जिससे efficiency increase by 50% of original, पहले का 50% इंक्रीज हो जाए, ठीक है, जो पहले था उसका 50% इंक्रीमेंट हो जाए। तो चलो सबसे पहले हमें पता ही नहीं है कि इनिशियल सोर्स का टेम्परेचर जब 40% efficiency है तो सिंक का टेम्परेचर दिया हुआ था, सोर्स का पता कर लेते हैं, यहाँ से देख लेते हैं सोर्स कितना आ जाता है। तो 4/100 is equal to 1 minus T2 upon T1, मतलब ये आ जाएगा 1/5 2/5 1 minus T2 upon T1। चलो इस क्वेश्चन को देखो बच्चों, वीडियो पॉज करो और कोशिश करो सॉल्व करने की कोशिश करो, देखो तुमसे होता है। इन efficiency है, मतलब हमारे पास Carnot engine है, this is the Carnot engine, और इस इंजन की efficiency आपको दी हुई है, that is the work done W। ये जो होता है वो सोर्स होता है, इसका हीट टेम्परेचर T1 है, हीट Q1 है, ये सिंक है, इसकी टेम्परेचर T2 है, सोर्स Q2 है। यहाँ से कुछ हीट आती है और इधर कन्वर्ट हो जाती है, इधर चली जाती है, वर्क डन हो जाता है। वर्क डन जो होता है वो होता है Q1 minus Q2। अब इस क्वेश्चन में क्या करा उसको समझने की कोशिश करो कि सिंक जो है वो 300 केल्विन पर, ये जो T2 है, T2 अगर 300 केल्विन दिया हुआ है तो T1 कितना है अभी मुझे पता नहीं है, efficiency कितना है 40%। अब मुझे जो T1 है वो तो हमें पता ही नहीं भाई, पहले केस में नहीं पता है, लेकिन हमें T1 को बढ़ाना है। How much temperature increase source, इसी T1 को बढ़ाना है, कितना बढ़ाना है वो हमें नहीं पता है। इसमें से ऑप्शन में से जिससे efficiency पहले की 40 का 50% 40 जो था वो तो पहले था, इसमें 50% का इंक्रीमेंट हो जाए ओरिजिनल का efficiency. ठीक है, चलो तो अगर मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूं तो सबसे पहले मैं पता कर लूं फर्स्ट केस में T1 कितना है, सोर्स का टेम्परेचर कितना है। तो 40 upon 100 efficiency 1 minus T2 upon T1 होता है efficiency का फार्मूला, 1 माइनस T2 300 आ गया और T1 मुझे इतना मिल गया, तो ये 0 और ये आ जाएगा 2/5, 300 T1 is equal to 1 minus 2/5, मतलब ये आ जाएगा 3/2। This is the 3/2। Finally मुझे T1 मिल जाएगा, 3 ने 3 को T1 मिल जाएगा 500 केल्विन। जब efficiency 40% थी, sink का टेम्परेचर 300 था, उस वक्त जो सोर्स था वो 500 केल्विन पे था। चलो दूसरी बार क्या हुआ कि अब मुझे efficiency change हो गई, कितना परसेंट नया efficiency जो आया eta dash that is 40% तो पहले था, प्लस 50% ऑफ 40, 40 का जो है 50% इंक्रीमेंट हो गया, मतलब 40% पहले था प्लस 50 अपॉन 100 और मल्टीप्लाइड बाई 40, मतलब आ जाएगा 60%। नई efficiency जो ईटा डैश है वो 60। इस efficiency पर हमें देख लेते हैं कि सोर्स का टेम्परेचर कितना है, क्योंकि sink का तो वही रहेगा। तो इस efficiency पर 60 upon 100 1 minus T2 upon T1 dash 1 minus 300 that is T1 dash, और ये आ जाएगा 3/5, तो 300 T1 dash solve करो भैया इसको, 1 minus 3/5 that is 2/5, तो 2/5 इसका मतलब क्या हुआ, डायरेक्ट T1 dash निकाल लो, तो T1 dash की वैल्यू आ जाएगी 2 से ये 300 कट जाएगा, 150 आ जाएगा, 750 केल्विन। जब efficiency आपका 60% होगा, 50% इंक्रीमेंट के बाद 60% efficiency हो जाएगा, उस वक्त जो सोर्स का टेम्परेचर 750 केल्विन हो जाएगा। और sink का पहले सोर्स का टेम्परेचर कितना था 500, तो कितना इंक्रीमेंट हुआ 250। तो चेंज इन टेम्परेचर जो डेल्टा टी इंक्रीमेंट आया वो 750 माइनस 500 that is 250 kelvin आपको टेम्परेचर इंक्रीज करना पड़ेगा अगर आपको efficiency 60% चाहिए तो। मतलब हम लोगों का डी ऑप्शन सही है।